Hello everyone, welcome again. Today in this video I am going to share a topic that is chromosome banding. और Chromosome Banding का मतलब ये हो गया कि हम माइटोटिक डिवीज़न के टाइम पे जो मेटाफेजिक क्रोमोसोम होते हैं, क्योंकि वो बहुत अच्छे से विजिबल होते हैं, बहुत कंडेंस होते हैं, इसीलिए हम मेटाफेजिक क्रोमोसोम को उनके लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस के अकॉर्डिंग स्टेन कर देते हैं। और स्टेनिंग की वजह से हमें डिफरेंट टाइप के बैंड्स जो हैं क्रोमोसोम में दिखाई देते हैं, जिसको हम Chromosome Banding कहते हैं। सिंपल सा मीनिंग ये है कि आपने एक क्रोमोसोम लिया जो कि मेटाफेज क्रोमोसोम होगा। मेटाफेज की टाइम पे जो हम क्रोमोसोम लेते हैं उसको हम स्टेन कर देते हैं और स्टेन भी हम उसको हॉरिजॉन्टल नहीं करेंगे, हम लॉन्गिट्यूडनल उसको स्टेन करेंगे और उसके बाद हमें डिफरेंट बैंड्स मिलेंगे, कुछ बैंड लाइट होंगे, कुछ डार्क होंगे। तो इस तरीके से हमें एक बैंडिंग पैटर्न जो है वो मिलेगा, जिसको हम Chromosome Banding कहते हैं। इसके लिए डिफरेंट टाइप के जो है डाइज हम यूज़ करते हैं और उसी के बेस पर हम Chromosome Banding के जो टाइप्स हैं उनको डिसाइड करते हैं। बेसिकली जब आप Chromosome Banding करते हो तो उसको करने की करने की वजह से आपको क्रोमोसोम की हिट्रोजेनेसिटी और कॉम्प्लेक्सिटी का पता चलता है। मतलब कहने का ये मतलब है कि अगर आपके पास एक कोई क्रोमोसोम है, एज्यूम कर लो अगर आपके पास ये इस तरीके से एक कोई क्रोमोसोम है और आप उसको लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस से आपने क्या किया, उसको स्टेन कर दिया, तो आप देखोगे कि इसमें कुछ बैंड्स हमें लाइट मिलेंगे और कुछ बैंड्स जो हैं हमें डार्क बैंड मिलेंगे। तो हम पता लगा सकते हैं कि हमारे क्रोमोसोम का कौन सा रीजन जो है वो अलग है कौन से रीजन से। तो इस तरीके से एक तरह के तरी, तरह से डिफरेंशियल स्टेनिंग है जिसपे आप एक ही क्रोमोसोम के डिफरेंट पार्ट को डिसाइड करते हो। ओके, तो यहाँ पे लिखा भी है that is the differential staining reaction reflect the heterogeneity and complexity of chromosome along its length. यहाँ पे आपको बैंड्स मिलेंगे और बैंड क्या होता है, बैंड होता है क्रोमोसोम का एक ऐसा सेगमेंट जो कि दूसरे सेगमेंट से क्लियरली अलग होता है। मतलब आपके पास एक पूरा क्रोमोसोम है, उसमें आपको काफ़ी सारे बैंड मिल रहे हैं, एक बैंड यहाँ मिला, एक, एक पूरा क्रोमोसोम है उसमें एक बैंड आपको यहाँ मिला, एक यहाँ मिला, एक यहाँ मिला, एक यहाँ मिला, इस तरीके से आपको काफ़ी सारे बैंड्स मिले हैं और वो बैंड एक दूसरे से अलग हैं, तो हम उनको जो है डिफाइन कर देते हैं कि एक सेपरेट बैंड्स हैं। पॉजिटिव बैंड्स को डार्क बैंड्स बोल देते हैं और नेगेटिव बैंड्स को लाइट बैंड बोल देते हैं। तो ये इसमें मेन क्राइटेरिया होता है और इसमें Chromosome Banding जो होती है ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है, क्योंकि इसके थ्रू हम क्रोमोसोम के डिलीशन, डुप्लीकेशन, ट्रांसलोकेशन, इन्वर्जन और डिफरेंट टाइप की जब नॉर्मेलिटीज़ हैं उनको पता लगा लेते हैं। क्रोमोसोम पेंटिंग एक अलग क्राइटेरिया है, उसमें आप अपने क्रोमोसोम को हाइब्रिडाइज करवाते हो किसी फ्लोरेसेंट मैकेनिज्म, फ्लोरेसेंट लेबल के साथ और फिर आप उसको डिटेक्ट करते हो। उसमें आप क्रोमोसोम की स्पेसिफिसिटी को चेक करते हो। तो क्रोमोसोम पेंटिंग बिल्कुल अलग है जो कि फिश के साथ, जो कि एफ आई एस एच होता है, that is फ़िश एक अलग मैकेनिज्म है जिसमें आप लेबल करते हो एक कंपोनेंट को, उसको प्रोब की तरह एज्यूम करते हो और क्रोमोसोम के साथ आप उसको अटैच करवा देते हो, फिर आपका क्रोमोसोम जो है वो ग्लो करना शुरू कर देता है। वहाँ से जो है उसमें फ्लोरेसेंट जो है वो निकलता है, जिसकी वजह से आप बोलते हो कि ये क्रोमोसोम जो है यहाँ पे हमने इसको पेंट किया है। तो क्रोमोसोम पेंटिंग और Chromosome Banding दोनों डिफरेंट चेंजेस हैं। आप Chromosome Banding जो है वो इसलिए यूज़ करते हो ताकि आप, आप डिफरेंट एबनॉर्मेलिटीज़ को चेक कर सको। आ, आगे आप अगर स्टेनिंग के बेस पे चेक करोगे तो आप देखते हो कि आप इसमें जिम्सा स्टेन चेक यूज़ करते हो, रिवर्स बैंडिंग आप देखोगे, सेंट्रोमियर की बैंडिंग देखोगे। तो मैं आपको ये सिंपल से मैनर में बताती हूँ कि आप इसमें मोस्टली कॉमन कॉमन बहुत कॉमन चार होती हैं, चार बैंडिंग टेक्निक होती हैं, टाइप्स होते हैं, G type, R type, C type, Q type. ये चार बहुत कॉमन है। उसके अलावा भी आपको एन टाइप की बैंडिंग देखने को मिलेगी और आपको टी टाइप की बैंडिंग देखने को मिलेगी और सिल्वर स्टेनिंग देखने को मिलेगी। तो वो अलग हैं बट वो इतनी कॉमन नहीं है। तो यहाँ पे आप सबसे पहले जो है क्यू टाइप की बैंडिंग देखी गई थी, उसमें जो डाई यूज़ की गई थी that was that was quinacrine mustard dye थी। और ये क्या करती थी, जब आप इसको क्रोमोसोम को इस डाई के साथ स्टेन करते थे, स्टेन करते हैं तो इसमें क्या होता है कि क्विन एक्राइन मस्टर्ड जो है वो वाली डाई इंटरकैलेट कर जाती है क्रोमोसोम के डीएनए की सीक्वेंसेस के साथ। और जहाँ पे रीजन्स जो होते हैं एटी रिच होते हैं, यानी कि एडेनिन और थाई, थाई, थाइमिन रिच जो रीजन होते हैं वहाँ पे ये बहुत ब्राइट फ्लोरेसेंस देती है और इसीलिए हम उसका पता लगा लेते हैं कि यहाँ पर जो है एटी रिच डीएनए प्रेजेंट है। तो इस तरीके से आप क्रोमोसोम के डिफरेंट रीजन्स को पता लगा सकते हो। अब मैं आपको एक बिल्कुल सिंपल से तरीके से समझा देती हूँ चारों में क्या डिफरेंस है। तो यहाँ पे आप देखो G banding, R banding, Q banding और सी बैंडिंग, ये चारों के चारों बैंडिंग बहुत कॉमन है। क्यू जी बैंडिंग में क्या करते हो आप, जी बैंडिंग में सबसे पहले अपने क्रोमोसोम को माइल्ड प्रोटियोलाइज करवाते हो ट्रिप्सिन के साथ और फिर उसके बाद आप उसको जिम्सा स्टेन दे देते हो। जिम्सा स्टेन के बाद वो कलर गेन कर लेता है और जहाँ पर 80 रिच रीजन सीक्वेंसेस होती हैं, 80 रिच प्रेजेंट होता है, 80 बहुत ज़्यादा होते हैं, वहाँ पर आपको डार्क बैंड मिलते हैं और जीसी जहाँ पर बहुत ज़्यादा होते हैं वहाँ पर लाइट बैंड्स मिलते हैं। आर बैंडिंग भी सेम होती है, बस रिवर्स होती है जस्ट जी बैंडिंग के। आर बैंडिंग में भी आपको अपने क्रोमोसोम को स्टेन करने से पहले जिम्सा के साथ उसको थर्मल डीनेचर करना पड़ता है, यानी कि पहले आपने क्रोमोसोम को थर्मली डीनेचर किया, उसके बाद आपने उसको जिम्सा से स्टेन कर दिया। तो इस तरीके से ये रिवर्स है जी बैंडिंग की, इसीलिए आर स्टैंड्स फॉर रिवर्स। यहाँ पे आपको डार्क बैंड जीसी रिच के मिलेंगे और लाइट बैंड्स आपको एटी रिच के मिलेंगे। क्यू बैंडिंग में क्या होता है कि आप इसको क्विनेक्राइन मस्टर्ड के साथ जो है स्टेन करवाते हो, यहाँ पर Q stands for quinacrine and ये एक डाई है जो इंटरकैलेट कर जाती है आपके डीएनए के साथ और उसके बाद आपको ये फ्लरिश, फ्लोरेसेंट स्टेन होता है, ये वो आपको फ्लोरेसेंस देती है।
डार्क बैंड्स जो होते हैं वो एटी रिच होते हैं, लाइट बैंड्स जो होते हैं जीसी रिच होते हैं, बिल्कुल आपकी जी बैंडिंग की तरह। उसके बाद आती है सी बैंडिंग, जिसको हम सेंट्रोमियर बैंडिंग भी बोलते हैं। और यहाँ पे भी आपको डीनेचर करना पड़ता है अपने क्रोमोसोम को पहले स्टेन करने से पहले with the help of barium hydroxide. और यहाँ पर ये डार्क बैंड्स जो होते हैं वो कंटेन करते हैं कॉन्स्टिट्यूटिव हेटेरोक्रोमेटिन। जहाँ पर कॉन्स्टिट्यूटिव हेटेरोक्रोमेटिन होगा वहाँ पर आपको डार्क बैंड्स मिलेंगे, अदरवाइज आपको नॉर्मल लाइट बैंड्स मिलेंगे। एक एन बैंडिंग होती है। एन बैंडिंग में आप क्या करोगे, एन बैंडिंग में आप सबसे पहले अपने क्रोमोसोम को एयर ड्राई करोगे, उसके बाद आप उसको ट्रीट करते हो फाइव परसेंट ट्राइक्लोरोएसिटिक एसिड के साथ, फिर आप उसको ट्रीट करोगे, फिर आप उसको 95 डिग्री सेल्सियस पर ट्रीट करोगे 0.1 नॉर्मल एच सी एल के साथ और उसको 30 मिनट के लिए रख दोगे। उसके बाद आपको बैंडिंग पैटर्न मिलेगा और वो बताएगा कि आपकी जो नॉन हिस्टोन प्रोटीन्स लिंक्ड जो होती हैं न्यूक्लियर न्यूक्लियोलर ऑर्गेनाइजिंग रीजन से, उनके बारे में ये आपको बताता है। तो इस तरीके से आपको एन बैंडिंग भी पता चलेगी। तो वहीं पर आपको ये बैंड्स देगा जहाँ पर आपका नोर प्रेजेंट होगा, न्यूक्लियोलर ऑर्गेनाइजिंग रीजन, जहाँ पर आपके आर आर एन ए बनते हैं। इनकी कुछ जो है एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस होती हैं। लाइक अगर मैं जिम्सा स्टेन की, सॉरी, जी बैंडिंग की बात करूँ तो इसकी, इसकी एडवांटेजेस ये हैं कि it is used in identification of bands such as sulphur, such rich in sulphur content. जहाँ पर बहुत सारा सल्फर कंटेंट होगा वहाँ पर उनकी आइडेंटिफिकेशन के लिए, उन क्रोमोसोम की आइडेंटिफिकेशन के लिए इसको यूज़ किया जाता है। क्रोमोसोम में कोई अबनॉर्मेलिटी है तब हम जी बैंडिंग यूज़ करते हैं, जीन की मैपिंग करनी हो तब हम इसको यूज़ करते हैं। लेकिन इसके कुछ डिसएडवांटेजेस ये हैं कि ये प्लांट्स में यूज़ नहीं किया जा सकता। प्लांट्स के क्रोमोसोम को डिटेक्ट करने के लिए आप जी बैंडिंग को यूज़ नहीं कर सकते हो। उसके अलावा जी बैंडिंग जो होती है इसमें हम जब क्रोमोसोम को स्टेन करते हैं तो आप इसमें मेटाफेजिक क्रोमोसोम को ही लेते हो। ओके, अब आर बैंडिंग की कुछ एडवांटेजेस ये है कि ये हेल्पफुल होती है एनालाइज करने में structure of chromosome ends. Chromosome के एंड्स को स्ट्रक्चर एंड्स जो होते हैं उनको एनालाइज करने के लिए आप आर बैंडिंग को यूज़ करते हो, क्योंकि अगर आप जी बैंडिंग को यूज़ करोगे तो वहाँ पे आपको लाइट स्टेन मिलेगा, क्रोमोसोम के एंड्स आपको अच्छे से समझ नहीं आएंगे। इसीलिए टीलोमेरिक एंड, मतलब कि अगर आप टीलोमेरिक एंड के बारे में पता लगाना चाहते हो तो आपको आर बैंडिंग करनी चाहिए। क्यू बैंडिंग का भी कुछ ऐसा ही है। क्यू बैंडिंग के एडवांटेजेस हैं कि क्यू बैंडिंग बहुत सिंपल होती है, वर्सेटाइल होती है, और जहाँ पर आप जी बैंडिंग को यूज़ नहीं कर सकते हो, जहाँ पर जी बैंडिंग एक्सेप्टेड नहीं है, वहाँ पर आप क्यू बैंडिंग यूज़ करते हो। और क्रोमोसोम की जो हिट्रो हिट्रोमॉर्फिज्म है उसको चेक करने के लिए आप क्यू बैंडिंग को यूज़ कर सकते हो। लेकिन डिसएडवांटेजेस ये है कि ये बहुत जल्दी फेड हो जाती है, ये वाली डाई जो है बहुत जल्दी फेड होती है और ये लाइट की वजह से डिग्रेड भी हो जाती है ये वाली डाई। और इसमें आपको जो क्रोमोपोर होता है वो लाइट को एब्जॉर्ब कर लेता है जो किसी पर्टिकुलर वेवलेंथ की होती है, और वहाँ पर केमिकल बॉन्ड की फॉर्मेशन की वजह से जो लाइट और डाई है उनके बीच में, सॉरी वहाँ पे एब्जॉर्बेंस, लाइट के एब्जॉर्बेंस की वजह से लाइट और डाई के बीच में केमिकल बॉन्ड जो है वो बन जाते हैं।
और अगर यूवी लाइट यहाँ पे यूज़ कर ली जाए आप क्यूनेक्राइन बैंडिंग में, तो वहाँ पर केमिकल बॉन्ड्स जो हैं वो ब्रेक हो जाते हैं। इसी तरह सी बैंडिंग की भी हमारे पास कुछ एडवांटेजेस होती हैं कि ये पैटर्निटी टेस्टिंग में, जीन मैपिंग में यूज़ की जाती है। उसके अलावा ये identifications of bivalents at diakinesis using both centromere position. Diakinesis जो होती है वो आपकी मियोसिस के टाइम पर एक फेज़ होती है और वहाँ पर बाईवेलेंट्स का फॉर्मेशन होता है, उनको चेक करने के लिए सी बैंडिंग यूज़ की जाती है। उसी तरह सी बैंडिंग जो है वो identification of chromosome in insects and plant. Plants के लिए आप जिम्सा बैंडिंग को यूज़ नहीं कर सकते थे, जी बैंडिंग को यूज़ नहीं कर सकते थे, बट सी बैंडिंग को आप यूज़ कर सकते हो। तो ये पूरा एक क्रोमोसोम की बैंडिंग का रीज़न है, Chromosome Banding का मेथड है। अब यहाँ पे देखो, ये मैं आपको समझाती हूँ किस तरीके से बैंड्स वगैरह थे। ये एक पूरा क्रोमोसोम है जहाँ पे आपको प्राइमरी कंस्ट्रक्शन मिलेगी। ये आपकी पी आर्म है जो शॉर्ट आर्म है, ये क्यू आर्म है जो कि लॉन्ग आर्म है। यहाँ पे आप देख रहे हो, यहाँ पे इन्होंने सबसे पहले आर्म के बारे में बताया, that is P arm और क्यू आर्म। उसके बाद इन्होंने रीजन को डिफाइन किया जो कि एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट होता है हमारे क्रोमोसोम का, जो कि हम सेंट्रोमियर से डिटेक्ट करना शुरू करते हैं। सेंट्रोमियर से ऊपर की तरफ चलोगे तो आपको डिफरेंट रीजन्स मिलेंगे। उसके बाद आपके आते हैं बैंड्स। बैंड्स का मतलब यहाँ पे ये डार्क बैंड है तो नंबर वन, लाइट बैंड है तो नंबर टू, डार्क है अगेन थ्री, फोर, इस तरीके से होता है। अब फोर बैंड में भी आपको आगे तीन जो है डिफरेंट चीज़ें दिख रही हैं, दो लाइट बैंड दिख रही हैं और एक डार्क बैंड दिख रहा है, तो आप उसको डेसिमल लगा के फोर्टीन पॉइंट वन कर सकते हो। यानी कि क्योंकि ये क्रोमोसोम नंबर फोर्टीन है इसलिए हमने इसको फोर्टीन का वन बैंड और सब बैंड और इसको टू सब बैंड, थ्री सब बैंड, इस तरीके से हमने इसको नाम दिए हैं। तो ये पूरा एक बहुत इंपॉर्टेंट क्राइटेरिया है आपकी क्रोमोसोम, जो Chromosome Banding है उसको रिप्रेजेंट करने का। और अगर आपको सिंपल से रिप्रेजेंट करना तो इस तरीके से रिप्रेजेंट करते हैं। देखो थर्टीन मतलब थर्टीन नंबर क्रोमोसोम और क्यू उसकी आपकी लॉन्ग आर्म है, वन जो है वो उसका रीजन है, फोर जो है वो उसका बैंड है और डेसिमल लगाने के बाद आप उसको सब बैंड में रिप्रेजेंट करोगे। तो ये पूरा Chromosome Banding को रिप्रेजेंट करने का एक तरीका होता है। तो I hope आपको ये पूरा Chromosome Banding समझ आ गया होगा। यहाँ पे एक बैंडिंग होती है टी बैंडिंग, जो टीलोमियर को डिटेक्ट करने के लिए यूज़ करते हैं, और सिल्वर स्टेनिंग बैंडिंग में आप जीसी रिच रीजन को चेक करोगे सिल्वर स्टेन करने के बाद। तो यहाँ तक Chromosome Banding के बारे में पूरी चीज़ें समझ आ गई होंगी I hope. एक बार आप अच्छे से रीडिंग ले लेना, ये समझ आ जाएगा, बहुत ईजी है। Thank you friends.